दोस्ती का रिश्ता। जी हाँ, वही रिश्ता जिस पर हम अपने परिवार और माँ पापा के पास सबसे ज़्यादा विश्वास करते हैं। वो रिश्ता जिसे हम सबसे ज़्यादा अपने करीब रखते हैं। रात के बारह भी बजे तो सबसे पहले उसे फ़ोन लगाकर परेशान कर सकते हैं। वो रिश्ता जिसे सबसे ज़्यादा अपने करीब मानकर उसे जितनी गालियाँ भी देंगे तो साथ ही साथ उसके साथ रात को डींगे भी उसी के साथ हाकेंगे। लेकिन ये दोस्ती तब शर्मसार होती है जब निधि और अंजलि जैसे मामले सामने आते हैं। जी हाँ, मैं बात कर रहा हूँ कंझावला कांड की। वही कंझावला कांड जिसने दोस्ती को पूरी तरह से शर्मसार कर दिया। एक ऐसी दोस्ती जहाँ पर रात को पार्टी में साथ जाते हैं, लेकिन जब आते हैं और एक एक दोस्त का एक्सीडेंट होता है तो उसके बाद उसे छोड़कर एक दोस्त निकल जाती है। क्या है ये दोस्ती? कैसी परिभाषा है ये? क्या कोई अब दोस्ती कर पाएगा?
अगर ऐसा हुआ तो फिर दोस्ती कोई कर ही नहीं पाएगा और दोस्ती शब्द से भी नफ़रत सा हो जाएगा। जैसे कि आपने दोस्ती का बात किया, दोस्ती एक शब्द ऐसा है ना जो परिवार से भी ऊपर की ओहदा कभी-कभी रखता है। मतलब परिवार के बाद अगर कुछ नज़र आता है वो दोस्त। इनफैक्ट दोस्त में प्यार, परिवार सब कुछ नज़र आ जाता है। और ऐसे जब केसेस जब रीड करता है इंसान, सुनने में आता है, देखने में आता है, हताश मन हो जाता है, परेशान सा हो जाता है कि कब कैसा रुख मोड़ लेगा ज़िंदगी, दोस्त कैसे बिहेव करने लग जाएंगे, कौन सा दोस्त किस मोड़ पर साथ छोड़कर चला जाएगा और छोड़ने का वजह दोस्त खुद होगा, ये सोच करके और बुरा लगता है। जब मैं दोस्ती का नाम सुनता हूँ सबसे पहले मेरा ध्यान उन लोगों के बीच चला जाता है ना जो लोग दोस्ती को बाकायदा क्या खूब निभाए थे, जानते थे।
क्या क्या आपके साथ ऐसा हुआ है कभी कि किसी दोस्त ने आपको धोखा दिया हो, कभी ऐसा कोई कांड?
अगर सच बोलूँ तो ऐसा अब तक तो नौबत नहीं आई है।
क्या बात है, ये हैप्पी बहुत लकी हैं अगर इनके साथ ऐसा नहीं हुआ है, क्योंकि अधिकतर लोग ऐसे होते हैं जहाँ पर ये चीज़ें बहुत ज़्यादा हो जाती हैं, बहुत प्रगाढ़ दोस्ती और मित्रता होती है, वहीं दूसरी तरफ इस तरह के मामले जब आते हैं, आप वाकई बहुत लकी हैं।
भगवान की दया है। देखिए ये तो भगवान की दया दृष्टि और ये भी काफ़ी सारा फैक्टर हो जाता है कि आप संगत कैसे लोगों से करते हैं, आपका रुझान किस टाइप किन लोगों के बीच है।
लेकिन पता नहीं होता ना कौन कैसा निकल जाएगा। आप इसमें देखिए अंजलि और निधि के केस में उसे पता नहीं होता कि भाई निधि इस तरह की निकलेगी, रात को छोड़कर निकल जाएगी।
सच तो ये है कि इंसान जो है ना ऐसा रुख अपना लिया है जिस रुख के बीच में उसे खुद पता नहीं है कि वो दोस्ती कर रहा है या सिर्फ और सिर्फ स्वार्थ के साथ जुड़ा है।
व्यापार से जुड़ चुकी है एक दोस्ती।
और हाँ, दोस्ती आजकल बिल्कुल सही बोला, एक बिजनेस के तौर पे हो चली है कि इन्होंने बुलाया तो मैं बुलाऊंगा, ये साथ घूमा तो मैं घूमूंगा, इन्होंने यहाँ ये किया तो मैं भी इनके लिए कर दूंगा, अगर नहीं कर पाया कोई बात नहीं है। और फिर कहीं उनसे बेहतरीन पर्सन से मतलब जुड़ाव अगर हो गया तो फिर वैसे हालात में आप कौन हैं, ये सवाल आकर के खड़े हो जाते हैं। और फिर वही नौबत आ जाता है। एक पहले कृष्ण और सुदामा की बात आती है, मतलब ज़मीन और आसमान का फ़र्क, लेकिन दोस्ती सबके सामने।
बिल्कुल।
कर्ण और दुर्योधन की अगर बात की जाए, पता है कि मैं मारा जाऊंगा, मैं विधि के विधान के आगे लड़ने जाऊंगा और मैं मारा जाऊंगा, लेकिन मैं दोस्ती का धर्म निभाऊंगा। शायद कर्ण इसी भाव से भरा, क्यों ना दोस्ती करना कोई चाहेगा। मैं भी अगर चाहूँ दोस्त बनाना तो या तो मैं कर्ण खुद बन जाना चाहूँगा या फिर कर्ण जैसा ही दोस्त बनाना चाहूँगा।
वाकई सैल्यूट यू हैप्पी, मतलब किस तरह से आपने रिलेट किया है, वाकई अपने आप में।
क्योंकि ज़िंदगी क्योंकि ज़िंदगी जो है ना, दोस्ती बहुत हसीन चीज़ है, इसे बशर्ते कुछ लोगों ने बदनाम कर डाला है। लेकिन मुझे जब ये उदाहरण सामने आता है ना कर्ण और दुर्योधन की, बाकियों की तो छोड़ दो, कृष्ण और सुदामा की तो समझ में आती है, चलो कृष्ण जी ने महानता दिखाई है, सुदामा के भाव को उन्होंने भाव दिया है और तीनों लोग उनके नाम कर दिया, वो बात अलग है, वो तो महानता श्री कृष्ण की थी। लेकिन दोस्ती में महानता की अगर बात आती है तो कर्ण की तरफ मैं रुख मोड़ लेता हूँ और मैं बार बार यही कहता हूँ हर दोस्तों से, या तो तुम कर्ण बन जाना या तो मैं कर्ण बन जाऊँगा, दोस्ती में कर्ण की तरह ही दोस्ती मैं निभाऊँगा।
बिल्कुल, दोस्ती में कर्ण की तरह ही मैं दोस्ती को निभाऊंगा। इन्होंने वाकई बहुत अच्छी बातें कही हैं। एक तरफ कृष्ण सुदामा तो वहीं दूसरी तरफ दुर्योधन और कर्ण, अपने आप में बेहद चौंकाने वाली है।
और और आज भी हम साथ में जब कोई बात करते हैं, हमारी कोई मतभेद होती है, मनभेद नहीं होता है, मतभेद ज़रूर हो जाता है और ज़रूरी भी होता है दोस्ती में। जैसे अब हम साथ में जब काम कर रहे होते हैं तो हमारा ये कभी हुआ ही नहीं कि मैं किसी बेगानों के साथ में, किसी पराये के साथ में आ करके और एक डेस्क में अपनी बातों को साझा करूँ। कभी कभी ऐसा लगता है कि जैसे मैं ऐसे हसीन वादियों में खो गया हूँ और पत्रकारिता की दुनिया को ना मैंने मोहब्बत की दुनिया से जोड़ दिया, दोस्ती की दुनिया से जोड़ दिया। बाकायदा कभी कभी जब हमारे सीनियर्स हमारे साथ में होते हैं तो मैं ये सोचता हूँ कि उनसे कैसे बात करूँ, लेकिन जब साथ के सब उम्र हम हम उम्र होते हैं जब, तो फिर उस टाइम यही लगता है कि नहीं, हम तो सब साथ की बात हैं, तो साथ की बात करते हैं, क्योंकि साथ की बात बहुत जल्दी समझ में आती है और शानदार तरीके से समझ में आती है।
बिल्कुल, डेस्क से अगली डेस्क का जो फासला है कब खत्म हो जाता है अपने आप में पता ही नहीं लगता।
अब देखो, डेस्क में काम करते करते दोस्ती का भी हमने काम किया है और दोस्ती के साथ जो हम काम कर लेते हैं और बाकायदा हम बार बार ये कोशिश, इस वीडियो का भी हमारा मतलब ये नहीं है कि मैं किसी को गलत ठहराऊं, बस मैं चाहता हूँ ये समाज में जो गलत हो रहा है ना, इस गलत पर रोक लगे, सोच ही बदल जाए। हम जो खबर लेके आते हैं, हमें लगता है कभी-कभी कि हम सिर्फ खबर ना बताएं, खबर ऐसा हो कि सुनाने में मज़ा आ जाए, ऐसा खबर हम लाएं और जो गलत हो रही है ना उसे रोकने की कोशिश करें। क्योंकि एक जानते हैं आप सबसे बड़ा चीज़ क्या है ज़िंदगी में, लोगों का सोच बदल देना, सोच पे सवार हो जाना। तो ये काम अगर हम करते हैं, कोई और हमारे जैसे हैं, सोच को ही अगर बदलने का काम करते हैं तो फिर सब कुछ सही हो जाएगा और सकारात्मक हो जाएगा। और हाँ बिल्कुल
ज़रूरत है कि सोच बदलें हम। अब समाज परिवर्तन चाहता है और वक्त के साथ ये चीज़ें बिल्कुल बदलनी चाहिए। ये बात हैप्पी भाई ने बिल्कुल साफ कर दी है और अब ज़रूरत है हमें परिवर्तन करने की। चाहे फिर अंजलि और निधि के ये केस ही क्यों ना सामने आए, हमें सीख लेनी चाहिए, ना कि नेगेटिव इम्पैक्ट इससे पड़ना चाहिए। हैप्पी ने ये बात साफ कर दी है, पौराणिक काल से जोड़ दी है। सैल्यूट यू हैप्पी. बिल्कुल मुलाकात होगी अगले सेशन में, अगले सेशन में मुलाकात होगी, तब तक आप हमारे साथ बने रहिए और अभी फॉलो कर लीजिए।
होती रहेगी हमारी।